हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? iOS 16 को इंस्टॉल करने के बाद कुछ पुराने आईफोन्स में बैटरी ज्यादा ड्रेन हो रही है, किसी की बैटरी हेल्थ कुछ ज्यादा ही ड्रॉप हो गई है। तो अब एक बार आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि बैटरी रिप्लेस करवा लेते हैं, इन Warranty होगी नहीं होगी, मतलब जो भी आपके क्वेश्चंस हैं सारा कुछ मैं आप लोगों को जो है इस वीडियो में आंसर करने वाला हूं। पूरी वीडियो को आप लोग एंड तक देखना। और मैंने बहुत जगह कॉल की है, सारे आंसर्स लिए हैं एग्जैक्टली जो जो आप लोगों के डाउट्स हैं, और मैं आप लोगों को जो है सारा कुछ बताने वाला हूं। तो पूरी वीडियो को आप लोग एंड तक देखना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, आपको अपनी बैटरी रिप्लेस कब करवानी चाहिए, सबसे बड़ा क्वेश्चन है। तो आप लोगों को बैटरी रिप्लेस करवानी चाहिए जब आपकी बैटरी हेल्थ 75% तक पहुंच जाए, लेकिन तब भी ये कंपलसरी नहीं है। अगर आप 75% के बाद भी फोन को प्रॉपरली यूज कर पा रहे हो और अगर आपका phone you know battery drain ज्यादा नहीं कर रहा, तो जब तक आपको ये प्रॉब्लम ना आए तब तक बैटरी रिप्लेस मत करवाओ, क्योंकि फोन में अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फ्री में पैसे दे के फोन खुलवा के बैटरी रिप्लेसमेंट करवाने की कोई भी जरूरत नहीं है। 99% ऐसा होता है कि 80 के बाद जाते ही जो आपको प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है, लेकिन कुछ केसेस में ऐसा नहीं होता, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। एप्पल बोलता है 80% के बाद अपनी बैटरी को आप चेंज करवा सकते हो, क्योंकि 80% से अगर ऊपर है तो ज्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो ये चीज जो है आप लोग भी अपने लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन मैं बोलूंगा कि 75% तक एक आपका जो है वो रहना चाहिए। 75 से नीचे जाते ही आप लोग जो है बैटरी रिप्लेस करवा सकते हो। सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बैटरी हम क्या रिप्लेस करवा सकते हैं नॉर्मली Warranty में। फॉर एग्जाम्पल ये मेरा iPhone 14 है, मैंने इसी साल परचेज किया है। अब इसकी अगर बैटरी हेल्थ फॉर एग्जांपल अभी तो 100% है, अगर फॉर एग्जांपल 98 है या 96 है, तो क्या मैं एप्पल स्टोर जा सकता हूं और मैं वहां पे बोल सकता हूं कि मेरी बैटरी हेल्थ 100% कर दो, इसको रिप्लेस कर दो बैटरी हेल्थ को, तो क्या वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा? तो इसका आंसर है नहीं। जब भी आप एप्पल के ऑथोराइज सर्विस सेंटर जाओगे तो वहां पे आपको सिंपली बोलेंगे जब तक आपकी बैटरी 80% से नीचे नहीं जाती तब तक आपकी बैटरी रिप्लेसमेंट करवाने की कोई भी जरूरत नहीं है। और अगर आपकी फॉर एग्जांपल अगर iPhone 14 है, अगर वन ईयर के अंडर ये 80 से नीचे चला जाता है तो आपको एप्पल फ्री ऑफ कॉस्ट करके देगा। और एक और केस है, अगर आपको लगता है कि आपकी बैटरी हेल्थ 90 है, 95 है, 98 है, 99 है, लेकिन तब भी आपका फोन एक्सीडिंगली बहुत ज्यादा बैटरी ड्रेन कर रहा है, मतलब you know कुछ ज्यादा ही बैटरी ड्रेन कर रहा है जो आपके लिए हैंडल करना मुश्किल हो रहा है, आप फोन को बार बार चार्ज पे चार्ज कर रहे हो, तो आप एप्पल सर्विस सेंटर जरूर विजिट कर सकते हो, क्योंकि कभी-कभी बैटरी में प्रॉब्लम आ जाती है। बट मैं वही बोलूंगा कि 99.99% ऐसा नहीं होता। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपको जो जरूर सर्विस सेंटर विजिट करना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहता है कि बेस्ट वे क्या है अपनी आईफोन की बैटरी को रिप्लेस करवाने का। तो दो चीजें मैं आप लोगों को बिल्कुल स्ट्रिक्टली बोल रहा हूं। पहली चीज, किसी भी थर्ड पार्टी स्टोर पे आपके आसपास में हो, जो भी हो, वहां पे जाने की जरूरत नहीं है। आईफोन महंगा है, आपका फोन खुलेगा, उसके ऊपर you know बहुत सारी चीजें होंगी, बैटरी रिप्लेस होगी, फोन को बंद करेंगे, किस तरीके से होता है, किस टेक्निक से होता है, बैटरी ओरिजिनल है नहीं है, ये सारी चीजों का ध्यान रखने के लिए मैं आप लोगों को एक चीज सजेस्ट करूंगा कि एप्पल के ऑथोराइज सर्विस सेंटर ही जाओ। लोकल में सस्ते के चक्कर में बिल्कुल भी आप लोग ये चीज मत करना। और सेकेंडली, बहुत लोग इस ट्रैप में आते हैं, आप जाओगे आपको एप्पल की ओरिजिनल you know दिखाएंगे कि एप्पल की ओरिजिनल बैटरी है, कोई बोलेगा फॉक्सकॉन से आई है, कोई बोलेगा एप्पल से डायरेक्ट आई है, कोई बोलेगा यहाँ से आई है वहां से आई है। बिल्कुल भी ट्रस्ट मत करना, एप्पल के ऑथोराइज सर्विस सेंटर ही जाओ। क्योंकि मेन चीज क्या है, अगर बाहर से कुछ करना होता है ना, क्लीनिंग करनी होती है, एक्स वाई जी कुछ भी होता तो फिर भी आप लोग कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे क्या है कि फोन खुलेगा, बाद में फोन को वापस जो है पेस्ट करेंगे, वो भी मैं आप लोगों को जो आगे सारा कुछ बताऊंगा। तो इसलिए बेस्ट वे यही है कि एप्पल के ऑथोराइज सर्विस सेंटर जाओ। कौन से वो मैं आप लोगों को कुछ पर्टिकुलर नहीं बोलूंगा, लेकिन India के जो मेन I would say वो है यूनिकॉर्न और इमेजिन। और मैं कोई भी वीडियो को स्पॉन्सर करके नहीं बोल रहा, जेन्युइनली मैं हमेशा से आईफोन्स भी उन्हीं स्टोर से परचेज करता हूँ और सर्विस में भी, क्योंकि बहुत टाइम हो गया इनको India में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि ये फोन जब ओपन करेंगे तो कितना टाइम लगेगा you know battery replacement में। तो यूजुअली अगर बैटरी अवेलेबल है स्टोर पे तो आपको थ्री टू फोर आवर्स में ये रिप्लेस करके दे देंगे और कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जब फोन ओपन होगा बैटरी रिप्लेस हो जाएगी तो क्या आपका फोन वाटर प्रूफ रहेगा या फिर नहीं रहेगा? तो अगर आप एप्पल के genuine store authorise service centre जाते हो तो वहां पे वो चीज आपको क्लेम की जाएगी कि आपके फोन जो है वाटर प्रूफ रहेगा। मैंने भी कॉल पे भी बात करी, मैंने उनसे पूरी डिटेल्स ली, तो उन्होंने मेरे को बिल्कुल डिटेल में समझाया कि आपकी डिस्प्ले के अंडर जो एक एडेसिव ग्लू बेसिकली एक गैस्केट रहती है वो यहाँ पे अप्लाई की जाएगी और बाद में पेस्टिंग की जाएगी। ऑब्वियसली लोकल मार्केट में भी ऐसे ही होता है, लेकिन उनका प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट रहता है, उनको एप्पल की तरफ से सारा कुछ प्रोवाइड किया जाता है और वो एक्सपर्ट्स हैं, एप्पल किसी को भी ऐसे डायरेक्ट हायर नहीं करता। तो बेटर है कि आप लोग सर्विस सेंटर से ही कराओ, एप्पल के ऑथराइज सर्विस सेंटर से। उसके बाद आपके फोन को यहाँ पे जो है पेस्ट कर दिया जाएगा। अब ये एग्जैक्टली जैसे मैन्युफैक्चरिंग होती है वैसा तो नहीं होगा, बट येस 98-99% वैसा ही होगा। टेंशन लेने की जरूरत नहीं क्योंकि आपका फोन फिक्स हो जाएगा। और ऐसा तो है नहीं कि ब्रांड न्यू iPhone 14 है, आपका कोई पुराना आईफोन ही होगा तो इतनी बड़ी आपको जो है प्रॉब्लम नहीं आने वाली और आपका प्रॉपरली जो है यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद लास्ट इंपॉर्टेंट चीज जो है कि iPhone battery replacement कॉस्ट कितनी है। तो यहाँ पे जो है मेरे पास एक शीट है, मैंने कॉल करके प्रॉपरली डिफरेंट डिफरेंट स्टोर से एक एवरेज कॉस्टिंग यहाँ पे निकाली है। बेसिकली मैंने यहाँ पे यूनिकॉर्न और इमेजिन को प्रेफर किया है, तो वही मैं आप लोगों को जो है बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर कोई मेरे से पूछेगा कि अगर iPhone 14 सीरीज की Battery Replacement करनी हो तो वो कोई भी आपको नहीं करके देगा, क्योंकि अभी ये फोन ऑलरेडी Warranty के अंदर है। नेक्स्ट सितंबर तक या अक्टूबर तक जब भी आपने फोन परचेज किया होगा, अगर इसकी बैटरी हेल्थ 80% से नीचे जाती है तो एप्पल फ्री में करके देगा।
तो Replacement Cost की कोई बात करने की जरूरत नहीं है। बट फिर भी मैंने एक आइडिया लिया तो उन्होंने बोला कि around seven thousand rupees for this 14 pro max, 14, 14 plus, 14 pro ये रहने वाली है। 7000 थोड़ा ज्यादा भी है क्योंकि बैटरी इस पर बड़ी भी है और भी बहुत सारी चीजें, एक नया फोन है तो ये आपको जो है प्राइस पड़ने वाला है। उसके बाद iPhone 13 सीरीज कंप्लीट सीरीज की जो प्राइस रहने वाली है वो आपको मिलेगी सिक्स थाउजेंड रुपीज और कुछ स्टोर्स पे आपको 5000 मिलेगी, कुछ पे 6000 मिलेगी, लेकिन जो एक एवरेज रही है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है सिक्स थाउजेंड रुपीज है। 13 प्रो मैक्स, 13 प्रो, 13 और 13 मिनी भी आप लोगों को ही देखने के लिए मिलेगी। उसके बाद आईफोन 12 हो, 12 मिनी हो, 12 प्रो हो, 12 प्रो मैक्स हो, उसकी यहाँ पे रहेगी फाइव थाउजेंड रुपीज और इसके अंदर सारे चार्जेस इंक्लूडेड है, जीएसटी, लेबर कॉस्ट वगैरह सब कुछ इंक्लूडेड है। इसके अलावा आपसे वो कुछ भी नहीं मांगेंगे, आपको प्रॉपर जॉब शीट प्रोवाइड करेंगे और प्रॉपरली सारा आप कुछ होगा। और सबसे बड़ी बात कि आप टेंशन फ्री हो क्योंकि आप एक ऑथराइज सर्विस सेंटर में हो, तो वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। आईफोन 11, 10R और आईफोन 10 की रहेगी सेम फाइव थाउजेंड रुपीज। मतलब अब आईफोन जितना मर्जी पुराना क्यों ना हो सेम ही रहने वाली है, चाहे वो आईफोन 10 हो, 10R हो या फिर आईफोन 11 ही क्यों ना हो, तो इस आईफोन की भी जो है यहाँ पे सेम ही रहने वाली है फाइव थाउजेंड रुपीज। उसके बाद आईफोन एस सी वन की, आईफोन 6, 6S, 6S plus, 7, 7 plus, 8, 8 plus की यहाँ पे रहने वाली है अराउंड थ्री थाउजेंड रुपीज से लेके थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज तक। और अब ये पुराने आईफोन हो चुके हैं, बैटरी थोड़ी छोटी है, तो आप लोगों को जब एक यू नो थोड़ा सा एवरेज प्राइस देखने के लिए मिलता है थ्री थाउजेंड रुपीज से लेके थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इमेजिन कॉल किया तो 3000 थी, यूनिकॉर्न कॉल किया तो 3500 थी। और आप लोगों को एक और चीज, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, यूनिकॉर्न का डायरेक्ट पेज है, अगर आपको बाई चांस मेरे पे डाउट हो रहा हो तो यूनिकॉर्न की वेबसाइट पे सारे रेट्स अवेलेबल है, आप वहां पे जो है क्रॉस चेक कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट चीज यहाँ पे अगर मैं बात करूं आईफोन एस सी वन, तो वो भी जो आपको 3500 का ही देखने के लिए मिलता है। एस सी टू और एस सी थ्री भी आपको जो है 3500 का देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे जो है ये आप लोगों को Battery Replacement के प्राइसेस मैंने बता दिए हैं, आप लोग इजिली जाओ स्टोर में जाओ, नियर बाय चेक करो, ऑनलाइन वेबसाइट पे भी आप लोग जो है वहां से प्री बुकिंग कर सकते हो सर्विस की, एप्पल सपोर्ट का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये सारी फैसिलिटीज आप लोगों के लिए अवेलेबल है और इसमें आपके आईफोन को कोई भी खराबी नहीं होने वाली, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर एप्पल के सर्विस सेंटर जाओगे इजिली जो है Battery Replacement हो जाएगी। और अगर ज्यादा ड्रेन हो रही है, कुछ अनयूजुअल कॉज हो सकता है, तो एक बार सर्विस सेंटर जरूर विजिट कराना, वो आपको जो है डायग्नोस करके देंगे आपके फोन में क्या प्रॉब्लम है या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं भी है, तो वो सारा कुछ। बस ये थी मेरी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। टेक केयर, बाय।